कुछ महीने पूर्व patna के kotwali thana क्षेत्र में NRI से लूटपाट की घटना होती है और इस पूरे मामले को लेके NRI रितेश पात्रा की ओर से patna के कोतवाली थाने में FIR दर्ज कराया जाता है और इस पूरे प्रकरण में जो NRI के द्वारा जो सिपाहियों के द्वारा जो खाना खाया गया था, इस पे कहीं ना कहीं सिपाहियों पर कार्रवाई हुई थी। अब इस पूरे प्रकरण में एक नया मामला सामने आया है कि लगातार NRI ऑटो चालक से ब्लैकमेलिंग कर रहा है, कई माध्यमों से पैसे का फर्जीवाड़ा किया और इस पूरे मामले को लेके जो पीड़ित टेम्पू चालक है उसने patna के कोतवाली थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई।
देखिए, NRI जो के रूप में एक कुछ व्यक्ति आए थे जिनका नाम रितेश बत्रा था। वो दो महीना के पहले की घटना है ये। उन्होंने आया था और उन्होंने यह आरोप लगाया था कि मैं घूमने के लिए यहाँ पर आया हूँ और गुरुद्वारे में पूजा करने के लिए आया था, गुरुद्वारा दर्शन के लिए। इसी क्रम में उन्होंने घूमने के क्रम में ही मरीन ड्राइव तरफ घूमने के लिए निकला था तो एक ऑटो वाले ने इनके साथ में कुछ ठगी का काम कर लिया था। ऑटो का नंबर इन्होंने नोट कर लिया था, उसी आधार पर उन्होंने प्राथमिकी दर्ज की थी। प्राथमिकी दर्ज करने के बाद में हम लोगों ने उनके इस मामले को संज्ञान में लिया था और उन्होंने जैसा बयान दिया तो उसके आधार पर कार्रवाई भी की गई थी। उसी क्रम में पुलिसकर्मी पर भी आरोप लगे थे कि उन्होंने जो चूँकि विक्टिम थे वो NRI के रूप में जो भी व्यक्ति आए थे, तो पुलिसकर्मी पर आरोप लगे थे कि उन्होंने इसका खाना खाया था, उनका पेमेंट उन्होंने खुद किया था, तो उन पर पुलिसकर्मी पर भी कार्रवाई हुई थी। लेकिन बाद में बाद में यह जानकारी मिली है कि ऑटो चालक जो पप्पू कुछ नाम है उनका, वो पप्पू कुमार, उन्होंने एक कंप्लेन किया थाने में आकर के कि उनसे वो NRI जो पहले आवेदन दिया था उनसे तीन बार में, एक कभी पाँच सौ रुपया, कभी एक एक हज़ार रुपया, कभी सात सौ रुपया, इस तरह से पे फोन के माध्यम से उनसे पैसा लिया। इस इस बात के लेकर के कि उन पर कोई कार्रवाई नहीं होने देंगे ये, और ये नहीं देंगे तो ये कुछ कुछ अपना धमकी उमकी टाइप का दिए थे, ऐसा कुछ उन्होंने आरोप लगाया था। तो चूँकि ये गंभीर अपराध है, अगर ऐसा उन्होंने उनके साथ कुछ पहली बात हुई थी NRI के साथ में तो क्राइम हुई थी तो उस पर हम लोगों ने कार्रवाई किया था। लेकिन बाद में इस तरह से उनको फ़ोन करके पैसा लेना या अन्य तरह के काम करना वो एक बड़ी अपराध है। तो उसके बाद हम लोगों ने यह रंगदारी का मामला कंप्लीट लिया, तो हम लोगों ने प्राथमिकी दर्ज किया, आगे कार्रवाई कर रहे हैं।
लेकिन जिस प्रकार से जो जानकारी मिली है, जो सिपाही कार्रवाई हुई थी उनसे भी ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं और ऑटो चालक से भी कर रहे थे और लगातार अधिकारियों की धमकी दे रहे थे फंसाने का, ऑटो वाले।
देखिए, ऑटो चालक ने तो आपने लिखित रूप से आवेदन दिया है, तो आवेदन देने के बाद हम लोगों ने कारण दर्ज कर लिया है। सिपाही के साथ में हम लोगों को सूचना मिली है, हम लोगों ने पता करते हैं, यदि उनके द्वारा कुछ लिखित प्राप्त होती है तो प्राथमिकी दर्ज करके आगे कार्रवाई उनके ऊपर करेंगे।
पूरे घटनाक्रम को लेके जो कोतवाली के डीएसपी कृष्ण मुरारी हैं, उन्होंने कहा कि FIR दर्ज कर लिया गया है और इस पूरे घटनाक्रम की जांच की जा रही है। अगर NRI रितेश पात्रा दोषी होगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कैमरामैन ऋतिक के साथ रोहित, darsh news, patna.